हेलो मेरे प्यारे बच्चों, वापस आ गए हैं हम exercise 1.6 number system class ninth from NCERT. बच्चों इससे पहले कि हम 1.6 का आगाज करें, एक्सप्लेनेशन शुरू करें, उसमें लगने वाले फॉर्मूलेस तो समझ लें, लॉस तो समझ लें। बच्चों बेसिकली 1.6 आपकी NCERT से बेस्ड है लॉज ऑफ EXPONENTS के ऊपर, EXPONENTS एंड पावर्स के ऊपर, जो डेफिनेटली नए नहीं है, है ना। ये क्लास सेवेंथ में भी थे, क्लास एट्थ में भी थे, क्लास नाइन्थ में भी आ गए हैं और टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ सब जगह रहेंगे बच्चों। एक बार जल्दी से हम इसका रिवीजन कर लेते हैं, ठीक है बच्चों। मैं बेसिकली लॉज ऑफ EXPONENTS वाली ये जो समझा रहा हूं ना, ये वीडियो अलग रखूंगा और 1.6 का सोल्यूशन वाला वीडियो अलग रखेंगे। तो don't forget to watch this video also, ठीक है। अगर जल्दी जल्दी स्किप करने की सोचो तो फिर देख लेना बेटा, नहीं तो प्रॉब्लम होगी आपको। चलो बच्चों देखो, बेसिकली लॉज ऑफ EXPONENTS आपके अप्लाई कहां होते हैं, पहले मैं आपको डिटेल बता दूं। मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन, बात खत्म। दिमाग में रखना, दो शब्द बोले मैंने, मल्टीप्लाई एंड डिवीजन। थोड़ा ध्यान रखना, भी बताऊंगा मैं क्यों बोले ये दो चीज। सुनो बच्चों, मैं आपको वो ट्रेडिशनल वे में नहीं लिखकर दिखाऊंगा कि बेटा ऐसा करो ऐसा करो, मैं आपको अप्लाई करना सिखा रहा हूं, ठीक है। मैं कोई बुकिश लैंग्वेज में नहीं लिखूंगा, मैं अप्लाई करना सिखा रहा हूं आपको। सुनो बच्चों, बेसिकली जैसे मैंने आपको लिखकर दिया 2 की पावर 4, तो प्लीज रिमेंबर जो नीचे नंबर लिखा होता है उसको बोलते हैं base, we call it as base, हम उसको बेस बोलते हैं। और जो ऊपर नंबर लिखा होता है उसको हम पार बोलते हैं। दिस इज पावर और पार, ठीक है। जो पावर बोलते हैं ना वो पार होता है, तो ये पार है एंड दिस इज बेस। और इस तरीके से लिखने को हम बोलते हैं एक्सपोनेंशियल फॉर्म। ये एक्सपोनेंशियल फॉर्म है किसी भी चीज को लिखने की, ठीक है। अब हम चलते हैं बच्चों आगे। बच्चों गौर से देखना, आपको पहला लॉ अप्लाई करके दिखाऊंगा और समझाऊंगा भी। बच्चों गौर से देखना और बताओ यहां पर पार क्या है, व्हाट इज पार, तो सॉरी व्हाट इज बेस, तो आपको कहोगे सर 2 है बेस। और बच्चों पार क्या है, आपको कहोगे सर 4 है पार, बिल्कुल सही बात है। और बच्चों अब बताना दूसरा, बच्चों ये क्या है, आपको कहोगे सर अगेन बेस इज 2। और बच्चों पार क्या है, अरे सर पार तो 3 है। अब अगर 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 बेस सेम हो और पार्स अलग अलग हो, पार्स अलग नहीं भी हो तो भी पार्स छोड़ो अभी, अगर बेस सेम है और बच्चों ये पूरा एक्सपोनेंशियल फॉर्म और ये पूरा एक्सपोनेंशियल फॉर्म मल्टीप्लाई में है, मैंने क्या बोला, मल्टीप्लाई में है। अगर बेसिस सेम है, कुछ पावर्स भी होंगी, डेफिनेटली होंगी, और मल्टीप्लाई में है तो बच्चों पावर्स ऐड हो जाती हैं, 4 प्लस 3 हो जाएगा बच्चों, आंसर आएगा 2 टू दी पावर 7 मेरे प्यारे बच्चों। Getting my point? If bases are same and exponential terms are in multiplication, the power gets added, the power gets added, sorry. ठीक है, दूसरा देखते हैं बच्चों।
अगर यही चीज मान के चलो, चलो ये नहीं मैं दूसरा समझाता हूं बच्चों, बताना व्हाट इज बेस, तो आप कहोगे सर बेस यहां पर है माइनस सेवन, है ना बच्चों, बेस क्या है, बेस इज माइनस सेवन। अब बच्चों यहां क्या बेस है, अरे सर क्या गजब क्वेश्चन है सर, यहां भी बेस इज माइनस सेवन। बच्चों पार क्या है, आप कहोगे सर पार तो थ्री है। अब, अब अगर बच्चों बेसिस सेम है और डिवीजन में है, अभी बच्चों मल्टीप्लाई में था, अगर ये भी मल्टीप्लाई में होता तो ऐड हो जाती पार, है ना। लेकिन अगर बच्चों बेस सेम है और एक्सपोनेंशियल टर्म्स डिवीजन में दिए हुए हैं तो पार सब्ट्रैक्ट हो जाएगी बच्चों, माइनस सेवन ही रहेगा, माइनस सेवन की पावर सेवन माइनस थ्री हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों। तो आंसर क्या आएगा, minus seven to the power four, this will be your answer. Getting my point? Easy है, बहुत इजी है। अच्छा एक बात बताओ, ये पहला एग्जाम्पल लेते हैं टू की पावर फोर और टू की पावर थ्री। अगर बच्चों इनके बीच में मैंने प्लस लगा दिया तब क्या होगा, तब बताओ पार ऐड होंगी या सब्ट्रैक्ट होंगी। बच्चों शुरू शुरू में मैंने आपको दो वर्ड्स बोले थे, एक मल्टीप्लाई और एक डिवाइड। बच्चों ये लॉज मल्टीप्लाई और डिवाइड में ही वैलिड है। अगर प्लस और माइनस आ जाता है there is no law for them. Getting my point? कोई लॉ नहीं है इनके लिए, इनको हटाओ यहां से, इनका कोई उपयोग नहीं है, इनको तो लॉन्ग फॉर्म से ही सॉल्व करना पड़ेगा। Let us move on to third part बच्चों, थर्ड। अब बच्चों कई बार क्या होता है, जैसे मैंने लिखा फॉर एग्जाम्पल माइनस थ्री और इसकी पावर है बच्चों टू और उसकी भी एक पावर बच्चों दे रखी है आपको माइनस फोर। समझ रहे हो, पार के ऊपर power. Getting my point? Minus minus पे ध्यान मत दो, माइनस थ्री माइनस फोर उस पे ध्यान मत दो, वो तो मैंने ऐसे ही लिख दिया। आपको ध्यान देना है सर पावर के ऊपर पार आ जाएगी तो क्या करेंगे बच्चों। अगर पार के ऊपर पार आ गई तो पार की लड़ाई करा देंगे, मतलब powers will get multiplied. 2 is also a power, minus 4 is also a power, दोनों का मल्टीप्लाई करा देंगे बच्चों। माइनस थ्री की power minus eight will be our answer. Getting my point? हम पार के ऊपर पार जब आ जाए तो हम उन दोनों पार्स का मल्टीप्लाई करा देते हैं, राइट? अब चाहे जितनी पार्स आती जाए, हो सकता टू माइनस फोर इसके ऊपर भी ब्रैकेट लग के एक और पार लगी हो, उसके ऊपर भी बड़ा ब्रैकेट लग के एक और पार लगी हो, हम सब पार्स को मल्टीप्लाई करा देंगे, बहुत आसान है। अब आते हैं बच्चों फोर्थ पार्ट पे। चलो भैया फोर्थ हिस्सा क्या है, फोर्थ लॉ क्या है। अगर फर्स्ट लॉ का अपोजिट हो जाए, अपोजिट का मतलब है मेरे प्यारे बच्चों टू की पावर फोर और टू की पावर थ्री में bases were same and powers were different, opposite. अब पावर सेम आ जाए और बेस डिफरेंट हो जाए, जैसे पलट के लिख दूं, जैसे बच्चों मैं इसको लिख देता हूं फोर की पावर टू या टू की पावर फोर था, आई एम राइटिंग फोर की पावर टू, ठीक है, एंड थ्री की पावर टू लिखते हैं इसको, है ना, इसको लिखते हैं बच्चों थ्री की पावर टू।
अब बच्चों बेसिस सेम नहीं है, यहाँ बेसिस सेम थे तो पार ऐड हो गई, यहाँ पार सेम है मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पार्स सेम है, दो और दो, टू एंड टू, तो क्या किया जाएगा, ये लॉ थोड़ी ना लगेगा अब। अब बच्चों क्या होगा कि हम कॉमन पार लिख सकते हैं, that is four into three को ब्रैकेट में बंद करके इन दोनों के ऊपर हम एक कॉमन पार लिख सकते हैं। हम इन दोनों के ऊपर एक बार ही पार लिख सकते हैं। गेटिंग माय पॉइंट? हम क्या करेंगे, फोर इंटू थ्री जो रिलेशनशिप है मल्टीप्लिकेशन का वो करा देंगे, मल्टीप्लाई तो करा देंगे हम, पर उन दोनों के ऊपर हम एक पार लिख सकते हैं, कॉमन पार लिख सकते हैं। ये तब होगा जब powers on both the terms are similar. Getting my point? अब बच्चों इसी के जैसा डिवीजन में आ जाए। फॉर एग्जाम्पल बच्चों मान के चलते हैं, let us से दिस इज 16 की पावर 5 डिवाइडेड बाय बच्चों 4 की पावर 5। तो बच्चों क्या करेंगे, सेम क्या करेंगे भाई, 16 की पावर 5, 4 की पावर 5, सर पावर सेम है, यहाँ बेस तो सेम नहीं है, तो क्या किया जाए बच्चों, 16 और 4 को ब्रैकेट में पैक करो और उनके ऊपर हम एक कॉमन पावर लगा देंगे 5। Getting my point? I hope आपको समझ में आ रहा होगा। यार इससे ज्यादा स्लो और क्या समझाऊं, है ना। और बच्चों last but not the least मेरे प्यारे बच्चों, जो सिक्स्थ है, जो एक्चुअली किंग है, राजा है इस सारे लॉज की, बच्चों किसी की भी पावर जीरो अगर लग के आए, किसी की भी पावर जीरो लग कर आए, उसका आंसर वन होगा, ठीक है, ध्यान रखना। Power zero of anything, power zero of any number, getting my point, is equal to one. For example बच्चों माइनस टू की पावर ऐसे जीरो आ जाए लग के, आप कहोगे सर ये तो वन है। मैं बोल दूं बच्चों सेवन अपॉन ए की होल पावर बच्चों जीरो आ जाए, तो आप कहोगे सर आंसर वन है। गेटिंग माय पॉइंट? किसी की भी पावर जीरो आ जाए बच्चों तो याद रखिएगा it will give us one, हमें वो वन देगा। जीरो कई बार पावर बच्चों क्या होता है, कई बार बच्चे देखते हैं कि पावर जीरो लगी हुई है, वो जीरो लिख देते हैं उसकी जगह, नहीं गलत है। Power zero of any number will be equal to one. Getting my point? भाई ये थे आपके कुछ लॉज। अब हम चलते हैं एक्सरसाइज 1.6 की तरफ, राइट? चलो।